मखाना ना खाने वाले ध्यान से सुने। पहला, पुरुषों के लिए क्यों खास है मखाना? मखाना पुरुषों के लिए बेहद लाभकारी माना गया है। यह एक आयुर्वेदिक हर्ब है। इसके सेवन से सेक्सुअल समस्याओं को ठीक किया जा सकता है। इसमें carbohydrate, protein, mineral, fat, phosphorus आदि पौष्टिक तत्व इसके अंदर मौजूद होते हैं। मखाना शुक्राणुओं की क्वालिटी को भी बेहतर बनाकर उसकी संख्या को बढ़ाता है। मखाने का नियमित सेवन शरीर की हर तरह की कमजोरी को दूर करता है, इसलिए पुरुषों को इसका सेवन जरूर करना चाहिए। दूसरा, दिल के लिए फायदेमंद। मखाना केवल शुगर के मरीज के लिए ही नहीं, बल्कि हार्ट अटैक जैसी गंभीर बीमारियों में भी बेहद अधिक फायदेमंद है। इनके सेवन से हमारा दिल स्वस्थ रहता है, हमारी पाचन क्रिया भी दुरुस्त रहती है और यदि हमारी पाचन सही होगा तब हम बहुत सारे रोगों से बचे रहेंगे। तीसरा, तनाव कम करना। मखाने के सेवन से तनाव दूर होता है और अनिद्रा की समस्या भी दूर रहती है। रात को सोने से पहले दूध के साथ मखानों का सेवन करें और खुद ही अपने आप में फर्क महसूस करें कि कैसे आपको अच्छी नींद आएगी और आपका स्ट्रेस दूर हो जाएगा। चौथा, मसल्स और बॉडी बनाने में मददगार। बिना वजन बढ़ाए अगर आप अपनी बॉडी बनाना चाहते हैं तो मखाना आपके लिए बहुत ही फायदेमंद हो सकता है। रोजाना स्नैक्स के रूप में आप एक कटोरी मखाना खाइए, इससे आपके शरीर को प्रोटीन और हेल्दी कार्बोहाइड्रेट मिलेंगे जो मसल्स को बनाने में काफ़ी मददगार साबित होते हैं और आपको आपकी मनचाही बॉडी मिल जाएगी। पांचवा, जोड़ों के दर्द को दूर करें। मखाने में कैल्शियम भरपूर मात्रा में होता है। इनका सेवन जोड़ों के दर्द, गठिया जैसे मरीजों के लिए बेहद अधिक फायदेमंद माना जाता है। तो यदि आपको शरीर में दर्द रहता है तो मखाने खाइए। छठा, पाचन में सुधार। मखाना एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होता है जो सभी आयु वर्ग के लोगों को आसानी से पच जाता है। इसके अलावा फूल मखाने में एस्ट्रोजन गुण भी होते हैं जिससे यह दस्त से राहत देता है और भूख में भी सुधार करने के लिए बेहद अधिक कारगर है। सातवां, किडनी को बनाता है मजबूत। फूल मखाने में मीठा बहुत कम होने के कारण यह स्प्लीन को डिटॉक्सीफाई करता है। किडनी को मजबूत बनाने और ब्लड को बेहतर रखने के लिए मखाने का आपको नियमित सेवन करना चाहिए। आठवां, मखाने में कैलोरी बहुत कम होती है और फाइबर काफ़ी अच्छी मात्रा में पाया जाता है जो आपके शरीर के लिए बेहद अधिक फायदेमंद होता है।
नाइन्थ, इसका सेवन किडनी और दिल की सेहत के लिए भी बेहद अधिक फायदेमंद है। दसवां, इससे आपकी शारीरिक कमजोरी दूर होती है और शरीर में तुरंत एनर्जी आती है। इससे आपका पेट भी देर तक भरा रहता है, जिससे आपका मोटापा दूर होता है। मखाना कैल्शियम से भरपूर होता है, इसलिए हड्डियों के लिए भी यह बहुत अधिक फायदेमंद है। यह आपको हड्डियों के दर्द और हड्डियों की कमजोरी से छुटकारा दिलाएगा। मखाने में मौजूद तत्व हमारी बॉडी को कई तरह के हेल्थ बेनिफिट देते हैं। तो दोस्तों, ये तो आपको पता लग गया कि मखाना कितना फायदेमंद है। आइए अब जानते हैं किस समय खाएं मखाना। मखाना हेल्थ संबंधित समस्याओं से राहत दिलाता है। यह तनाव भी कम करता है, लिहाजा नींद अच्छी आती है। सलाह दी जाती है कि रात में जब सोएं तो पहले गर्म दूध के साथ छः से सात मखाने खाएं। ऐसा करने से आपको गहरी नींद आएगी और आपकी अनिद्रा की बीमारी के साथ बहुत सारे रोग दूर हो जाएंगे। तो दोस्तों, आपको हमारी ये जानकारी कैसी लगी और कौन सी जानकारी सबसे अच्छी लगी, आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। दोस्तों, यदि आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगे तो आप हमारी इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें, हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। यदि आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो आप हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक और फॉलो ज़रूर करें। तो दोस्तों, फिर मिलते हैं ऐसे ही ज़बरदस्त टिप्स के साथ नई वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।